नमस्कार सभी को। JUDICIAL LAWCLASSES में आप सभी का स्वागत है। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और वीडियोज को शेयर जरूर कर दिया करें, जिससे क्या है और वीडियो बनाने में मुझे मोटिवेशन मिलता है। साथ ही आप मुझसे Instagram जो मेरा हैंडल है manishbansi ऑफिशियल, उस पर भी कनेक्ट हो सकते हैं और WhatsApp और Telegram से भी जुड़ सकते हैं, जिस पे मैं आपको रेगुलर जो भी लॉ क्लासेज के संदर्भ में नोट्स वगैरह रहते हैं उनको प्रोवाइड करता रहता हूं और लॉ के स्टूडेंट्स भी आपस में इंटरेक्ट होते रहते हैं। और लास्ट में आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपका म्यूजिक में इंटरेस्ट है तो मेरा एक यूट्यूब पे एक और चैनल है जिसका नाम है चिड़िया म्यूजिक, आप उससे भी कनेक्ट हो सकते हैं अगर आपको म्यूजिक में इंटरेस्ट है तो। ठीक है, चलिए आगे वीडियो स्टार्ट करते हैं। Good morning to all. JUDICIALLAWCLASSES में आपका स्वागत है। इसमें हम LLB फाइनल ईयर की जो सीआरपीसी सब्जेक्ट है उसका डिस्कशन कर रहे हैं, जिसका आज हम आपको प्रश्न संख्या दो के बारे में डिस्कस करेंगे। इसमें क्या है, निम्नलिखित को परिभाषित करें। तो इसमें इसमें हम परिभाषाएं देखेंगे, किस किस चीज की परिभाषाएं देखेंगे। पहली जांच जिसे Inquiry बोलते हैं, अन्वेषण Investigation. तीसरा पॉइंट है न्याय कार्रवाई क्या होती है, यानी judicial proceedings क्या होती हैं। और फोर्थ देखेंगे पीड़ित यानी victim किसे कहते हैं। ठीक है, तो नंबर एक जांच किसे कहते हैं। सीआरपीसी के अंतर्गत धारा दो छह में जांच की परिभाषा दी गई है। ठीक है, जांच, अब इसको ऐसे भी याद कर सकते हो, वैसे तो जांच में आता है जांच, पर जांच कर लोगे तो इसका मतलब दो छह में इसको बताया गया है, इसमें दो अक्षर आ रहे हैं तो दो और च यानी छ, तो दो छह में इसको वर्णित किया गया है। ठीक है, इसके अंतर्गत जांच विचारण से भिन्न है, यानी इसके अंतर्गत यह बताया गया है परिभाषा के अंतर्गत कि जांच जो है वो विचारण से भिन्न है, क्योंकि जांच विचारण से पूर्व की जाती है। ठीक है, यह मजिस्ट्रेट या न्यायालय द्वारा की जाती है। ठीक है, यह मजिस्ट्रेट या न्यायालय द्वारा और इस संहिता के अधीन। इसे हम क्या कहेंगे, जांच कहेंगे। यानी जांच की परिभाषा सिर्फ इतनी सी है कि जांच विचारण से भिन्न है, यह मजिस्ट्रेट या न्यायालय द्वारा इस संहिता के अधीन की जाती है। और क्या पॉइंट है इसमें, जांच का उद्देश्य जो होता है वो सत्यता का निर्धारण करना होता है। ये लक्ष्मी ब्राह्मण वर्सेज स्टेट वाले केस में बताया गया है कि जांच का जो उद्देश्य है वो सत्यता का निर्धारण करना है। ठीक है, जांच मजिस्ट्रेट का कार्य है। जांच क्या है, किसी भी मजिस्ट्रेट का कार्य है, अन्वेषण से कोई संबंध नहीं है। तो जांच का अन्वेषण से कोई संबंध नहीं है, जांच जो है मजिस्ट्रेट का कार्य होता है।
चलिए, दूसरा पॉइंट परिभाषा के अंतर्गत हम देख लेते हैं अन्वेषण क्या है। और हमने देख लिया जांच, और जब दूसरा क्या है, अन्वेषण, धारा दो जा में, ठीक है, धारा दो जा में क्या है, अन्वेषण। यानी इस अन्वेषण किसे कहेंगे हम कि इसमें कार्यवाहियां, इसमें वो कार्यवाहियां आती हैं, कौन सी कार्रवाई आती हैं, जो पुलिस अधीक्षक द्वारा, किसी भी पुलिस अधीक्षक द्वारा, मजिस्ट्रेट से भिन्न निमित्त प्राधिकारी द्वारा, अगर मजिस्ट्रेट से भिन्न किसी अन्य प्राधिकारी को इसके लिए नियुक्त किया जाए उसके द्वारा इस संहिता के अधीन उद्देश्य साक्ष्य एकत्रित करना, इसे अन्वेषण कहा गया है। यानी अन्वेषण जो है वो पुलिस अधिकारी द्वारा, Investigation पुलिस अधिकारी द्वारा, मजिस्ट्रेट से भिन्न किसी भी प्राधिकारी व्यक्ति द्वारा अन्वेषण या Investigation इस संहिता के अधीन रहते हुए उद्देश्य इसका जो होता है वह है साक्ष्य एकत्रित करना, उसे अन्वेषण कहा गया है। नॉर्मली हम कह सकते हैं कि पुलिस अधीक्षक द्वारा या मजिस्ट्रेट से भिन्न किसी भी प्राधिकारी, निमित्त प्राधिकारी द्वारा इस संहिता के अधीन जिसका उद्देश्य साक्ष्य एकत्रित करना हो, अन्वेषण कहलाता है। यानी अन्वेषण का उद्देश्य तह में जाकर सत्य का पता लगाना होता है, ठीक है। इसमें निम्न बातें आती हैं। अब सत्य का पता लगाने के अंतर्गत कौन-कौन सी इसमें बातें आती हैं वो भी देख लेते हैं। पहली क्या है कि अन्वेषण के अंतर्गत घटना स्थल को प्रस्थान। पहली बात यह है कि घटना स्थल को प्रस्थान करना चाहिए, जहां पे कोई भी घटना हुई है उस घटना के लिए प्रस्थान किया जाना चाहिए। दूसरा इसका तत्व है आवश्यक, ठीक है, क्या है, तथ्यों एवं परिस्थितियों का निर्धारण। जो भी तथ्य एवं परिस्थितियां हैं उनका निर्धारण इसमें करना आवश्यक है अन्वेषण के अंतर्गत, Investigation के अंतर्गत, ठीक है। अभियुक्त की खोज व गिरफ्तारी, अन्वेषण के अंतर्गत अभियुक्त जो भी है उसकी खोज भी करना शामिल होता है और उसकी गिरफ्तारी भी। साक्ष्य एकत्रित करना, सॉरी फोर्थ पॉइंट, साक्ष्य एकत्रित करना, अन्वेषण के अंतर्गत क्या है, साक्ष्य एकत्रित करना इसमें शामिल है। और लास्ट में होता है निष्कर्ष, कि इसमें निष्कर्ष भी निकालना आवश्यक है, ठीक है। तो हमने जांच देख लिया, अन्वेषण देख लिया। तीसरा जो पॉइंट है वो है न्यायिक कार्रवाई, कि न्यायिक कार्रवाई किसे कहेंगे, न्यायिक कार्रवाई, ठीक है, judicial proceedings, ठीक है। इसको हम धारा दो छह के अंतर्गत देखते हैं। इसमें क्या है, न्यायिक कार्य में क्या शामिल किया गया है, यानी इसमें शामिल किया गया है वैध साक्ष्य का शपथ के रूप में लेना या लिया जा सकना, यानी कोई भी वैध, वैध जो साक्ष्य है उसका शपथ के रूप में लिया जाना या लिया जा सकना, इसमें जांच और विचारण दोनों शामिल किए गए हैं, जिसे हम न्यायिक कार्रवाई कहेंगे। न्यायिक कार्रवाई के अंतर्गत जांच और विचारण दोनों शामिल हैं, जिसमें वैध साक्ष्य लिए जाते हैं शपथ के रूप में या लिए जा सकते हैं, ठीक है।
फोर्थ जो अपनी परिभाषा है वो है पीड़ित, यानी पीड़ित किसे कहा गया है, ये धारा दो बाका के अंतर्गत बताया गया है कि पीड़ित क्या है। तो पीड़ित ऐसे व्यक्ति को कहा गया है, इसका तात्पर्य ऐसे व्यक्ति से है जिसे अभियुक्त के कार्य या लोप द्वारा, जिसे अभियुक्त के कार्य या जो भी व्यक्ति जो अभियुक्त है, किसी व्यक्ति को अगर परेशान किया है उसने, किसी व्यक्ति को पीड़ित किया है, तो अभियुक्त के कार्य या लोप द्वारा कोई हानि या क्षति हुई हो, उसे पीड़ित कहा, उसे पीड़ित कहा गया है। यानी अभियुक्त के किसी कार्य या लोप द्वारा कोई हानि या क्षति होना पीड़ित कहा जाएगा। पीड़ित व्यक्ति में संरक्षक एवं विधिक प्रतिनिधि अर्थात वारिस दोनों आ सकते हैं। पीड़ित व्यक्ति में कोई भी संरक्षक संरक्षक भी हो सकता है या विधिक प्रतिनिधि व्यक्ति जो है वो भी पीड़ित माना जा सकता है। ठीक है, तो ये था आपका आज का सेकंड क्वेश्चन। आशा करता हूं आपको ये चारों परिभाषाएं क्लियर हो गई हों। ठीक है, ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो, और शेयर जरूर कर दें। ठीक है, सब्सक्राइब करना जरूरी ये है कि मैं जब भी इंपोर्टेंट वीडियो डालूंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। ठीक है, थैंक यू।